सबको बहुत बहुत नमस्कार। तो आइए हम देखते हैं गतिज ऊर्जा Kinetic energy के बारे में। आ, इसका जो हम डेफिनेशन देखते हैं तो ये होती है किसी वस्तु में उसकी गति के कारण निहित ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। यानी कोई वस्तु गतिमान है तो उसमें जो ऊर्जा होगी उसे हम गतिज ऊर्जा कहेंगे। यहाँ हम देख पा रहे हैं कि एक एम द्रव्यमान की वस्तु है जो एक समान वेग यू से गतिशील है। अब इस पर एक बल लगता है एफ, और यह बल उस वस्तु को विस्थापित कर देता है उसी दिशा में जिस दिशा में हमने बल लगाया है, और वस्तु एस दूरी तक विस्थापित हो जाती है। तो इस आधार पर हम एक व्यंजक स्थापित करेंगे जिसे हम गतिज ऊर्जा का व्यंजक कहते हैं। तो आइए हम देखते हैं उसे। गतिज ऊर्जा के व्यंजक के लिए हम देखते हैं कि एक वस्तु है जिसका द्रव्यमान m है और वह एक समान वेग u से गतिशील है, और इस पर एक बल F विस्थापन की दिशा में लगता है तो वस्तु s दूरी तक विस्थापित हो जाती है। तो किया गया जो कार्य होगा, क्योंकि हम देखते हैं कि बल बराबर कार्य बराबर बल गुणित विस्थापन होता है, तो हम उसका यहाँ पर सूत्र रखेंगे, किया गया कार्य बराबर बल गुणित विस्थापन। इसको हम अगर ऐसे देखें तो W बराबर F इंटू एस, ये समीकरण हम मान लेते हैं एक। अब आगे देखते हैं कि वस्तु पर किए गए कार्य के कारण उसका वेग जो u था वो हो गया v, यानी प्रारंभिक वेग से वो हो गया अंतिम वेग v। अतः माना कि उस पर जो वेग परिवर्तन हुआ उसके कारण उसका मान त्वरण उत्पन्न हुआ होगा, और त्वरण का जो मान होगा वो होगा a। ठीक है, तो आगे हम देखेंगे तो F बराबर निकलता है m इंटू ए, ये हमारी हो जाएगी समीकरण नंबर दो। अब हमने समीकरण नंबर एक निकाल ली, समीकरण नंबर दो भी निकाल ली। समीकरण एक में हमने जो F का मान है वो हम यहाँ पर प्राप्त कर चुके हैं एम ए। तो हम आगे देखें तो समीकरण एक में S भी है, उस S का मान हम कहाँ से लेके आएंगे? तो उस मान को लाने के लिए हम गति के तीन समीकरण होते हैं, उसमें से हम तीसरा समीकरण यहाँ पर उपयोग करेंगे। तो गति के समीकरण नंबर तीन से, यानी तीसरा समीकरण हम यहाँ पर लिखेंगे। तो जो होता है v square is equal to U square plus two A S. अब इसमें हम s का मान निकालना है, तो s को मान निकालने के लिए हम इसके यहाँ पर रखना चाहते हैं, तो इस s को हम ऐसे व्यवस्थित करें तो we square पक्षांतर करेंगे हम u का, तो ये हो जाएगा प्लस से माइनस की तरफ, जब इधर बराबर के इधर आएगा तो, और बचेगा बराबर के उधर टू ए एस। अब ये s का मान हमको प्राप्त करना है, तो v square minus U square upon two A, इसका टू ए का हम भाग दे देते हैं, बचता हमारे पास s। इसे हम मान लेते हैं समीकरण नंबर तीन, यानी हमारे पास में समीकरण दो व तीन भी प्राप्त हो गई है। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर कि हमारे पास जो समीकरण नंबर दो है और समीकरण नंबर तीन है, उन दोनों के जो मान है वो मानों को हम रखेंगे समीकरण नंबर एक के अंदर। तो समीकरण एक में दो व तीन से मान रखने पर तो जो हमारी पहली समीकरण है वो है W बराबर F S, F into S. तो हम पहले उसे लिखते हैं W बराबर F इंटू एस, ये पहली समीकरण है। इसमें W लिखकर हम लिखते हैं F का मान। तो F का मान हमारे पास समीकरण नंबर दो में है एम ए, हम यहाँ पर एम ए लिख लेते हैं, गुणित S का मान हमारे पास में V square minus U square बटे में टू ए। अब यहाँ पर ए से हम यहाँ पर काट देते हैं, यानी ये कैंसिल हो जाता है। तो फिर बचती है हमारे पास में m का गुणा हम करेंगे फिर v में, तो we square हो जाएगा एम वी स्क्वायर, एम का गुणा वी स्क्वायर में करेंगे तो हो जाएगा M V square minus M का गुणा यू स्क्वायर में करेंगे तो ये हो जाएगा एम यू स्क्वायर बटे में बचता है दो। अब यहाँ पर जो u है, ये u है प्रारंभिक वेग। तो हम मानते हैं कि जो वस्तु है वो विरामावस्था से गति प्रारंभ करती है, यानी उसका विरामावस्था में जो वेग होगा प्रारंभिक उसे मान लेते हैं शून्य। तो वस्तु का विरामावस्था में जो वेग होगा u बराबर ज़ीरो, शून्य। तो ये जो u का मान ज़ीरो आया है इसे हम समीकरण में रखते हैं। तो हमारी जो समीकरण है w बराबर m v square minus m into zero का वर्ग। तो हमने u का मान ज़ीरो रखा, बटे में आएगा हमारा दो। तो जब जीरो का मान जो u का मान जो जीरो है तो उसको गुणा करेंगे m में तो ज़ीरो हो जाता है, तो हमारे पास बचता है एम वी स्क्वायर बटे में दो। और जब इस दो का भाग हम एम वी स्क्वायर में दे देते हैं तो हमारे पास बच जाता है हाफ एम वी स्क्वायर, यानी एक बटा दो एम वी स्क्वायर। ये हमारे पास मान प्राप्त होता है W का, यानी कार्य का मान हमने प्राप्त हो गया एक बटे दो एम वी स्क्वायर। अब हम ऐसा मान के चलें कि वस्तु का कार्य हुआ है, यानी बल लगाया, विस्थापन हुआ है तो कार्य संपन्न हुआ है। तो जब ये कार्य संपन्न हुआ है, ये कार्य वस्तु में गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है, जो ई के कहलाता है, यानी Kinetic energy. तो हम W के स्थान पर ई के रखेंगे, तो ई के यानी Kinetic energy बराबर एक बटे दो एम वी स्क्वायर। यही गतिज ऊर्जा का व्यंजक है।